हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए, आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे अचानक से आपके घर कौन सी दिव्यशक्ति है जो दस्तक देने वाली, आखिर क्या होने वाला है अचानक से। तो बिना टेंशन लिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। शुरुआत करेंगे बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर। देखिए स्क्रीन पर आपको दो देवियां दिखाई दे रही होगी। फर्स्ट रेड में है, सेकंड बिल्कुल प्योर गोल्ड में दिख रहे होंगे आपको, पीतल जैसे। तो इन दोनों में से जो भी आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, जो आपको अच्छा लगे उसे चूज़ कर लें एक मूर्ति को। फिर हम देखते हैं टैरो कार्ड क्या कहते हैं, यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या अच्छे संकेत हैं। देखिए फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है उनके लिए एक ही चीज़ कहना चाहूँगी, आपके जीवन में बहुत अच्छा समय आने वाला है। बहुत जल्दी आप लाइफ में आगे बढ़ने वाले हैं, क्योंकि ईश्वरीय शक्ति पूरी तरह से आपके साथ है, पूरी तरह से ईश्वर का हाथ आपके ऊपर है। ज़रूरत है तो उस कनेक्टिविटी को बढ़ाने की, ज़रूरत है उस कनेक्शन को समझने की। जब तक आप उस कनेक्टिविटी को समझेंगे नहीं ईश्वर के प्रति, तब तक आपका कनेक्शन फेल होता जाएगा। सो एग्जाम्पल देखिए, अगर मान लीजिए आपको कोई बोलता है कि मैं वहाँ गया था, मैंने वहाँ पांच नारियल चढ़ाए, पांच रविवार करे, पांच मंगलवार करे, पांच दिन में वहाँ, पांच बार मैं वहाँ गया तो मेरा ये काम हो गया, ठीक है। इसके पहले आप किसी और दिव्यशक्ति को मान रहे थे, लेकिन जैसे किसी थर्ड पर्सन की बात आपने सुनी, आपने वहाँ से ध्यान हटाया, आप दूसरी जगह फॉरवर्ड हो गए, ठीक है। उससे क्या होता है कि जो आपका कनेक्शन पहले बनने वाला था वो कनेक्शन छूट जाता है। आपने देखा होगा बहुत सी बार कि जब इंसान दस जगह पर जाता है तो उसका कोई काम नहीं होता, ठीक है, कहीं उसका काम नहीं होता है, फिर वो किस्मत को देता है दोष कि यार ये किस्मत ही ख़राब है, मेरे नसीब ही ख़राब है, उस व्यक्ति का तो काम वहाँ से हुआ ना, उस व्यक्ति का काम कौन मना कर रहा है। लेकिन वहाँ उसकी आस्था थी, उसका विश्वास अटूट था वहाँ पर, आप उसकी वजह से वहाँ गए कि इसका हुआ तो मेरा हो जाएगा। आपने उनके ऊपर विश्वास नहीं रखा। आप जिनकी पूजा पहले कर रहे थे उनकी ही अगर आप श्रद्धा अटूट विश्वास से पूजा करते तो कहीं और जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। सबसे पहली बात तो आपको अपनी सोच में बदलाव करना है, ठीक है। दिव्यशक्ति हमेशा आपके साथ है, हमेशा आपका सपोर्ट करने के लिए वो तैयार है, लेकिन आप अपने मार्ग से भटक रहे हैं, आपकी नेगेटिव थॉट की वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं।
क्या होता है ना कभी कभी कि आपको वातावरण ही ऐसा मिला है, हर जगह जहाँ भी बैठ रहे हैं वहाँ नेगेटिविटी आ रही है। क्यों क्यों आ रही है नेगेटिविटी पता है आपको? नेगेटिविटी इसलिए आ रही है क्योंकि कहीं ना कहीं जो आप पैसा कमा रहे हैं वो छल कपट और धोखे से कमा रहे हैं। या तो छल से, कपट से, धोखे से, झूठ से कहीं ना कहीं से आपने पैसा कमाया है, इसलिए आपके पास इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी आ रही है कि आप अच्छा सोच ही नहीं पा रहे। सभी के लिए आपके मुंह में से गलत निकल रहा। आपके घर की लेडीज से दूसरों की बुराई कर रही है, आपके घर के बच्चे दूसरों की बुराई करते हैं, आपके मुंह से भी अपने रिश्तेदारों की बुराइयां निकलती, मतलब आप कभी किसी के लिए अच्छा सोच ही नहीं रहे हो, तो कैसे आपके घर में पॉजिटिविटी आएगी? ठीक है, जो दूसरों की बुराई करता है उसके घर में कभी पॉजिटिविटी नहीं आती। पॉजिटिविटी चाहते हो, सुकून चाहते हो, शांति चाहते हो, सुख चाहते हो, तो करना क्या है, अपनी सोच में परिवर्तन। अब सोच में परिवर्तन एकदम तो होगा नहीं, धीरे धीरे ही होगा। तो उसके लिए हमें क्या करना है, जब भी हमें पेमेंट मिले, भले दस में से दस खर्च होते हो, लेकिन फिर भी एक रुपया बचा करके दान पुण्य में लगाना है, जो काम पहले नहीं। और दान पुण्य करते समय एक बात हमेशा ध्यान रखना, ना तो मन में कोई संकोच होना चाहिए, ना ही मन में कोई अपवित्र भाव आना चाहिए, और ना ही मन में ऐसा भाव आना चाहिए कि यार चलो ये कर देते हैं तो ये व्यक्ति हमें याद रखेगा, चलो ये दान कर लेते तो ये व्यक्ति हमेशा हमारा गुलाम रहेगा। ऐसी सोच नहीं रखनी। अगर ऐसी सोच रखोगे तो जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे। आगे बढ़ने के लिए हमेशा लाइफ में अच्छा सोचना है, सबके लिए अच्छा सोचना है, पॉजिटिव बन के रहना है। पॉजिटिविटी आएगी तभी जीवन में आप आगे बढ़ पाओगे। पॉजिटिव नहीं सोचोगे तो कैसे आगे बढ़ोगे? ठीक है। दूसरी बात, जो होता है अच्छे के लिए होता है। ईश्वर का हमेशा धन्यवाद करना है। किसी एक दिव्य शक्ति को मानना है। जब तक किसी एक दिव्य शक्ति को नहीं मानोगे तब तक आप परेशान रहोगे। किसी भी एक भगवान को दिल से श्रद्धा, विश्वास, आस्था रखना है और हमेशा ये सोचना है अगर यहाँ से नहीं हुआ कोई बात नहीं, होगा होगा। हमें विश्वास है कि यहाँ पर काम जरूर होगा। अगर नहीं भी होगा तो भी वहाँ पूजा पाठ करनी, तो भी वहाँ ध्यान लगाना है। ऐसा नहीं है कि वहाँ से काम नहीं हो रहा तो वहाँ से हट जाए। वो आपके घर की देवी है, कुल देवता है, जरूरी है उन पर आपका ध्यान होना। वहाँ नहीं होगा तो कहाँ होगा? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जैसे जैसे लाइफ में आगे बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे जीवन में पॉजिटिविटी आती जाएगी, वैसे वैसे आपके लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आते जाएंगे। तो टेंशन फ्री रह करके उन चेंजेस को एडजस्ट करें, आगे बढ़ें। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है, देख लेते हैं सेकंड नंबर वाले लोग किस तरह से अपनी लाइफ में एडजस्ट करते हैं, किस तरह से अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हैं, आखिर क्या होता है, दिव्य शक्ति इनके साथ कहाँ तक रहती है, समझ लेते हैं।
देखिए दोस्तों, एक चीज़ बताना चाहूँगी कि आपके ऊपर पूरा पूरा आपके पूर्वजों का और कुल देवी देवता का आशीर्वाद। आपको हमेशा अपने आप को शार्प रखना, अपने आप को फ्रीली रखना है। देखिए ठीक है, जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, कंडीशन अप लो होती रहती है, लेकिन हमें सिर्फ ईश्वर की बातों को समझते हुए, ईश्वर के मान को रखते हुए जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करनी है। जब तक हम आगे बढ़ेंगे नहीं तब तक हम जीवन में हमेशा फेल होते रहेंगे। रिस्क तो लेना पड़ेगा लाइफ में, रिस्क नहीं लोगे तो कैसे काम चलेगा। देखिए ईश्वर हमेशा आपके साथ है, ईश्वर की बातों पर विश्वास आपको होना चाहिए। जब तक आपको ईश्वर की बातों पर विश्वास नहीं होगा, क्योंकि हमारे साथ कभी-कभी कुछ ऐसी कंडीशनें क्रिएट हो जाती हैं कि हम हमेशा ये सोचने लग जाते हैं कि यार ये भगवान ने हमारे साथ ऐसा क्यों करा, हमने तो ऐसा कभी किया ही नहीं था, भगवान हमारा बुरा क्यों चाह रहे, मैं तो भगवान को मानूं ही नहीं, ये हम लोग सोचते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता। हमारे कर्मों की सज़ा हमें भुगतने को मिलती है, हमारे जो पा-, पाप है वो हमें भुगतने होते हैं। हमारी सोच की वजह से हम गड्ढे में गिर रहे हैं और हम बोलते हैं कि ईश्वर हमारे साथ, ईश्वर क्यों करेगा आपके साथ ऐसा, ये बताओ उनकी और आपकी क्या लड़ाई है। भाई आप अगर किसी को दुख दोगे तो आपको दुख मिलेगा, गारंटी है, तो उसमें ईश्वर क्या कर लेंगे। आप लोगों को दुख देते रहोगे और आप चाहते हो कि ईश्वर सिर्फ आपको सुकून दे, शांति दे, वो भी संभव नहीं है। ये सर्कल चलता है, गोल सर्कल। जैसे आपने किसी को चाटा मारा, फिर सर्कल घूमेगा, आपको कोई और व्यक्ति चाटा मारेगा, वो नहीं मारेगा, कोई और, मतलब देना लेना बरोबर चलता है, एक हाथ ले एक हाथ दे। अच्छा, आपने कभी-कभी सुना होगा, आपके घर के बड़े पेरेंट्स भी करते होंगे, कई बार आपने देखा भी होगा कि जब हम कोई, अ, मनोकामना मांगने के लिए जाते हैं तो वहाँ जा कर के कोई चीज़ छोड़ते हैं, उसका महत्व आप समझे। कोई चीज़ जब हम छोड़ते हैं, कुछ त्याग करते हैं, कोई कहता है मैं चावल नहीं खाऊंगा, कोई कहता है मैं चप्पल नहीं पहनूंगा, कोई कहता है मैं ये नहीं खाऊंगा, अपनी मन पसंदीदा चीज़, वो होता है त्याग। अगर आपको कुछ पाना है तो कुछ सेक्रीफाइस आपको करना होगा। ईश्वर कहता है एक हाथ ले एक हाथ दे, ठीक है। बैलेंसेबल दुनिया, बैलेंसेबल संसार है, इसमें जो भी चलेगा सब कुछ बैलेंस में ही चलेगा। आपके मोबाइल में बैलेंस होगा तो आप बात कर पाओगे, बिना बैलेंस के आप बात कर सकते हो? बैलेंस बिठाना पड़ेगा ना हमको, उसमें डालना पड़ेगा। उसी तरीके से आप सब्जी लेने जाते हो, वहाँ भी तोल मोल के सब्जी दी जाती है, दी जाएगी, बिना तोल मोल के कैसे काम चलेगा। तो ये चीज़ें हमें समझनी होगी, ये चीज़ें हमें जाननी होगी, ये चीज़ें हमें परखनी होगी। ये समझ लीजिए कि जो होता है ईश्वर की कृपा से होता है, ईश्वर ने आपके लिए जो सोचा है वही होगा, तो जीवन में कभी हार नहीं मानोगे, कभी टेंशन नहीं होगा। लेकिन अगर ईश्वर की बातों को अवॉइड करा, आपने पॉजिटिव नहीं सोचा, अपनी सोच को ख़राब कर लिया, नेगेटिविटी आपके घर में घेरे जा रही, घेरे जा रही, आप परेशान हो रहे हो, बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गए हो, तो उस बीच क्या होता है, उस बीच तो यही होता है ना कि आपको टेंशन लेना है, परेशान होना है, घबराना है। तो किसी की, किसी भी दिव्य शक्ति की अगर हम बात करें, किसी भी दिव्य शक्ति की, तो उस पर अटूट विश्वास जब तक नहीं होगा ना, उनसे कनेक्शन नहीं बन पाएगा। तो उन पर अटूट विश्वास करने की कोशिश करें, उनके साथ जुड़ने की कोशिश करें। अपने विचारों में जैसे पवित्रता आ जाएगी, सोच में जैसे ही परिवर्तन आ जाएगा, ऑटोमेटिक आप उन दिव्य शक्ति से जुड़ जाएंगे। वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।